नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सत्तारगंज टीवी में। और बुलेटिन की शुरुआत हम करेंगे आज की पांच बड़ी खबरों के साथ, जिसमें आप देखेंगे त्रिशाकर मधु का MMS लीक और दूसरे बेटे के नाम पर हो रहे विवाद पर करीना कपूर खान ने तोड़ी चुप्पी। इसके साथ कुछ और खबरों को लेकर हाजिर हैं हम, तो शुरू करते हैं आज का बुलेटिन। बॉलीवुड सितारों की ही तरह भोजपुरी एक्ट्रेस भी काफी चर्चा में रहते हैं। फैंस इनके बारे में हर कुछ चीज जानना चाहते हैं, लेकिन कई बार ये सितारे विवादों में भी आ जाते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ भोजपुरी की बोल्ड एक्ट्रेस मानी जाने वाली त्रिशाकर मधु के संग। त्रिशाकर का MMS लीक हो गया, जिसके बाद हर तरफ उनकी चर्चा हो रही है। जो MMS वायरल हो रहा है उसमें वो किसी लड़के संग दिखाई दे रही है। वीडियो वायरल होने के बाद त्रिशाकर ने सोशल मीडिया पर अपना पक्ष भी रखा। उन्होंने फेसबुक पर पोस्ट करते हुए लिखा, खुदा सब देखता है, मुझे गाली देने के लिए मेरी प्राइवेट वीडियो वायरल कर दिए। आपकी बहन के साथ कोई शादी करके अगले दिन सुहागरात का वीडियो वायरल कर दे तो बढ़िया लगेगा ना। बिहार में इतने घटिया कुछ लोग भी होते हैं, नहीं जानते। वहीं मुंबई की एक सत्र अदालत ने गहना वशिष्ठ की अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी है। उनके खिलाफ मालवानी पुलिस स्टेशन में दर्ज केस को अब मुंबई क्राइम ब्रांच को सौंप दिया गया है। दरअसल शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा की कंपनी के तीन से चार प्रोड्यूसर्स और गहना वशिष्ठ के खिलाफ एक मॉडल ने एफआईआर दर्ज करवाई है। गहना वशिष्ठ ने उनके खिलाफ दर्ज हुए एफआईआर में गिरफ्तारी के डर से अग्रिम जमानत की अर्जी डाली थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया है। बताते चले, गंदी बात fame actress Gehna Vasisht porn video shoot और अपलोड करने के मामले में फरवरी के महीने में गिरफ्तार हुई थी। पोर्नोग्राफी मामले में Mumbai crime branch property cell ने कारोबारी राज कुंद्रा की कंपनी में डायरेक्टर अभिजीत बभोले को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल एक अभिनेत्री ने राज कुंद्रा की कंपनी के चार लोगों के खिलाफ केस दर्ज कराया था, जिसमें भोबले के अलावा गहना वशिष्ठ, अजय श्रीमंत और प्रिंस कश्यप आरोपी हैं। बताते चले, पोर्नोग्राफी मामले में फंसे राज कुंद्रा न्यायिक हिरासत में चल रही हैं और आए दिन राज कुंद्रा और उनके सहयोगियों को लेकर नए खुलासे हो रहे हैं। साउथ फिल्म इंडस्ट्री और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता प्रकाश राज मंगलवार यानी 10 अगस्त को एक हादसे का शिकार हो गए थे। इस एक्सीडेंट में उनके हाथ में एक फ्रैक्चर हो गया है, जिसके बाद वो सर्जरी के लिए हैदराबाद के एक प्राइवेट अस्पताल में गई थी। अब हाल में ही प्रकाश राज ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट पर अस्पताल से अपनी एक तस्वीर साझा की। उन्होंने बताया कि उनके हाथ की सर्जरी सफल रही। तस्वीर साझा करते हुए उन्होंने लिखा, डेविल is back, सफल सर्जरी, धन्यवाद प्रिय मित्र डॉक्टर गुरुआ और आप सभी को आपके प्यार और प्रार्थना के लिए धन्यवाद। जल्द ही एक्शन में वापसी होगी। वहीं बॉलीवुड एक्ट्रेस करीना कपूर खान इसी साल फरवरी में दूसरी बार मां बनी थी और उन्होंने दूसरे बेटे को जन्म दिया था। इसके बाद कपल ने बेटे का नाम बताया और नन्हे नवाब का नाम जेह रखा गया है।
अभी हाल में ही खुलासा हुआ कि उन्होंने अपने छोटे बेटे का नाम जहांगीर रखा है, जिसके बाद उनके नाम को लेकर सैफ और करीना को सोशल मीडिया पर खूब ट्रोल किया जा रहा है। अब उन्होंने बताया कि वो आखिर किस तरह से इन ट्रोल से डील करती है। एक निजी चैनल से बातचीत के दौरान करीना ने खुद को काफी सकारात्मक इंसान बताया है।